आज मैं आपके साथ शेयर करणगे फ्रेंड साल के 365 दिन और बारों महीने फूल देने वाले प्लांट्स तो जो ऐसे प्लांट आप जरूर लगाएं अपने गार्डन में जो हमेशा आपके गार्डन में फ्लारिंग करते रहते हैं और भर-भर के फूल आपके गार्डन में द यह बॉगन विला और बॉगन विला बहुत सारे कलर्स में मिलता है और पूरे साल भर जो आपके गार्डन में फ्लारिंग करता रहता है तो इसको एड़ करना आप अपने गार्डन में ना भूलें और बहुत ही खुबसूरत रंगों में और बहुत ही खुबसूरत वराइटी करता रहता है बहुत सारी वेराइटीज रोज की मिलती है और नेक्स ये बेवी सन रोज बेवी सन रोज भी जो एक ऐसा प्लांट है फ्रेंड जो हमेशा आपके गार्डन में ब्लूमिंग करते रहता है थोड़ा सा विंटर को छोड़ करके अगर विंटर के एक दो महीने करसित कर देते हैं तो नेक्स है चांदनी और चांदनी भी जो है फ्रेंड हमेशा ही फ्लारिंग करता रहता है आपके गार्डन में और देता रहता है भर भर के फूल आपके गार्डन में तो चांदनी को भी एड़ करना ना भूले चांदनी की कई सारी वेराइटी होती है और ये चोटी वली चांद्नी की वेराइटी एक्जोरा, एक्जोरा भी कई सारे कलर्स में मिलता है, मेरे पास तीन कलर है एक्जोरा के, पिंक रेड और ये यलो और बहुत खुबसुरत बहुत भर भर के फ्लार देता है, हमेशा फ्लारिंग करता है, नेक्स्ट है पेंटास, और पेंटास का तो कोई जबाब नहीं है फ्रेंड हमीशा जो है गुच्छों में इस तरीके से फूल खिले रहते हैं और साल के बारों महीने फ्लारिंग करते हैं बहुत जादा अगर आप सर्दियों में इनको सेडी एरिये में रखेंगे तो भी ये हमेशा फ्लारिंग करते रहते हैं लेकिन अगर आप इन्हें थोड़ा ओस के नीचे पाले के छोड़ देते तो ये थोड़ा जल जाते हैं और नेक्स्ट है जरेनियम और जरेनियम से आप सभी वाकिफ है और लगवक सभी के घरों में मिलता होगा तो जरेनियम भी पूरे साल के 365 दिन बारों महीने जो ही आपके गार्डन में ब्लूमिंग करता रहता है और बहुत खुबसूरती आपके गार्डन में परदान करता रहता है और नेक्स्ट ये देखे मेरे पास जो ये रेड है ये भी बहुत सारे कलर्स में मिलता है मेरे पास रेड, पिंक, ओरेंज सभी कलर है और ये विनका विनका का तो क्या कहना इनका नाम ही सदा बाहर है विनका या सदा बाहर जो सदा बाहर ही खिले रहते हैं और बहुत सारे colors में यह भी मिलते हैं मेरे पास कम से कम यह 5 यह 6 color है और बहुत खुबसूरती से ब्लूमिंग करते रहते हैं आपके garden में और बहुत खुबसूरती आपके गार्डन को परदान करते हैं, साल के 365 दिन ये महकते रहते हैं आपके गार्डन में, और नेक्स्ट है ये जाफरी मेरी गोल्ड और ये जाफरी मेरी गोल्ड भी बहुत खुबसूरत फ्लार प्लांट होता है और ये भी हमेशा चलते रहते हैं हमेशा ब्लूमिंग करते रहते हैं आपके गार्डन में और बहुत खुबसुरत फ्लार प्लांट होता ही है तो इसको भी एड़ करना ना भूलें अपने गार्डन में और नेक्स्ट जो यह गुम फराना गुम फराना भी दो कलर में है मेरे पास एक वाइट और यह के पिंक त दोनों तरीके से जो यह डेवलफ हो जाता है यह प्लांट तो इसको जो है अएड़ करना ना भूले अपने गार्डन में और अपने गार्डन में देरों फ्लारिंग और देंतस के तो क्या कहने बहुत ही खुबसुरत रंगों में कलर्स में डेजाइन में देंतस मिलता और बहुत खुबीरती लगता है और मेरे पास इस हम्य कम 3-4 वैराइटी है। हम ज़सा फ्रेंड बस थोड़ा सा अगर आप इसकी प्रॉपर केयर करते रहेंगे इसके डैटश फ्लार्स को हटाते रहेंगे प्रफ्रक्राइद करते रहेंगे और अपने garden को हमीजा महेका करके रख सकते हो तो ना add करना भूलें इसको और next जो है बहुत ही खुबसूरत flower है cosmos और cosmos भी बहुत सारे colors में मिलता है बहुत ही खुबसूरत यह लगता है और ये भी हमीजा चलने वाला flower plant, friend ये भी cutting से ये से दोनों से groove हो जाता है और बहुत बढ़िया ये चलता है मेरा ये last year का cosmos अभी तक भी चली रहा है तो next है हिविसकस और हिविसकस भी बहुत सारे colors variety में मिलते हैं double petal, single petal, dwarf variety, chinese, height variety सबी तरीके के हिविसकस आपको मिल जाएंगे मेरे पास भी 3-4 variety तो हैं हिविसकस की और ये dwarf variety में भी आपको कई सारे colors, variation मिल जाएंगे तो आपका जो पसंद का color हो आप हो add कर सकते हैं अपने garden में बहुत ही easy to maintain, easy to grow और almanda, almanda भी बहुत खुबसूरत है friend और almanda भी कम सकम 2-3 colors में मिलता है एक आपको हलका pinkish shade लिए होगा मिल जाएगा और next जो है ये है कनेर और कनेर भी कई सारे colors में मिल जाते हैं double petal, single petal तो ये मेरे पास द्वाव variety तो ये मेरे पास देशी variety है बहुत खुबसूरत है इसमें मेरे पास एक red color है तो आज के लिए इतना है friend hope so आपने वीडियो को enjoy किया होगा तो वीडियो अगर अच्छे लगे तो चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें और वीडियो अगर बहुत अच्छा लगे तो आगे तक जरूर share करें और bell के icon को press करना ना भूलें ताके आने वाले वीडियो के notification आपको मिलते रहें तो थैंक यू वाई हपी गार्डनिंग